हेलो दोस्तों, welcome back to in my new video. आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अपने चैनल पर कि अगर आपको bajaj auto finance से bike loan लेना है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। bajaj auto finance में आपकी कितनी ईएमआई जाएगी, आप कितना लोन लेना चाहते हैं, इस सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में पूरा डिटेल से बात करने वाले हैं। तो ये भी देखेंगे कि अगर आप बजाज लोन लेने जाते हैं तो आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी ज़रूरी होती है कि आप अगर लोन ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं, आपकी एज कितनी होनी चाहिए, आपकी सैलरी कितनी होनी चाहिए। तो सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग लास्ट तक बात करेंगे। साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि अगर आप 2-3 लाख तक का लोन लेते हैं bajaj auto finance से तो आपकी मंथली किस्त के भी कितनी जाएगी। तो पूरा इन डेप्थ में बात करेंगे इस 10 मिनट की वीडियो में। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल भाई के चैनल Desi Details Only को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे 10K के काफ़ी करीब है हम लोग। तो चलते हैं सीधे ऑफिशियल साइट पर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं bajaj auto finance से bike loan का इंटरेस्ट रेट फुल डिटेल। तो यहाँ पे bajaj auto finance से two wheeler loan के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है उसके ऊपर अगर हम लोग बात करी जाए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट हम लोग को चल रहा है 11.20% से प्रतिवर्ष लगता है। तो ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है ये देखो फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता है। मतलब fix rate of interest in the sense कि अगर आप कोई भी एक रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो अगर एक बार जैसे इन्होंने 11% लिखा तो 11% एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट है, लेकिन इनका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है। मतलब कि अगर मार्केट ऊपर नीचे होती है तो इनका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी चेंज होता है। अब ये लोग लोन अमाउंट कितना देते हैं, अगर आप इनसे लोन लेने जाएंगे तो ये मैक्सिमम 10 लाख तक का ये लोन ले सकते हैं। मिनिमम से मिनिमम तो कोई भी क्राइटेरिया हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम कितना दे सकते हैं ये लोग 10 लाख तक का। तो आज अगर अब ये बात करी जाए लोन अवधि टेन्योर, तो इस ये आपको केवल 4 साल तक का ये लोन देते हैं। बस 4 साल से ज़्यादा आपको टाइम पीरियड नहीं दिया जाएगा। इससे कम तो आपको जितना भी लेना, लेकिन मैक्सिमम इनका 4 साल है। अब बात करी जाए प्रोसेसिंग फीस की, तो प्रोसेसिंग फीस आपके लोन राशि की 1% तक लगती है। मतलब कि अगर आप जैसे मान लीजिए कि 3 लाख का आप लोन लेने जा रहे हैं, bike loan 3 लाख का लेने जा रहे हैं, तो उससे 1% आपकी प्रोसेसिंग फीस काट ली जाएगी। तो ठीक है, तो ये मैक्सिमम है, 1 से 3% आपकी ज़्यादा से ज़्यादा होती है, जैसे यहाँ पे नीचे दिया हुआ है, उसके बारे में हम लोग बाद में बात करते हैं। जैसे मिनिमम एज कितनी है, मिनिमम एज आपकी 21 साल होनी चाहिए, तभी आप लोग इस bajaj auto finance से bike loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मिनिमम आपकी 21 साल तो एज होनी ही चाहिए। अब हम लोग बात करते हैं अपने ईएमआई कैलकुलेटर पर चल के। इस ईएमआई कैलकुलेटर की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और जो इस साइट के बारे में मैं जिससे आपको डिटेल्स बता रहा हूं इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्योंकि इसकी एक खास बात है। देखो सारी साइडों में आपको हिंदी में जानकारी देखने को नहीं मिलती, इंग्लिश में मिलती है। तो जो भाई अपने गाँव से बिलोंग करते हैं या जो टीयर 1 वाले लोग होते हैं तो उनको यार चीज़ें नहीं समझ में आ रही होती, तो इस वजह से जो ये साइट है ये आपको हिंदी में सारा डेटा क्लियर करती है। तो इस साइट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप लोग देखो बाई चांस हर समय तो मेरी वीडियो देख नहीं सकते हो, तो जब आपको कुछ भी पढ़ना हो तो सीधे मेरी साइट पर चले जाइए और सारा चीज़ें आप लोग क्लियर कर सकते हैं। तो आइए अपने क्वेश्चन पर बने रहते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने ईएमआई कैलकुलेटर पर। इस पर हम लोग हर एक चीज़ की ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हैं। Example for home loan, personal loan, car loan, कार लोन और bike loan सेम ही कैटेगरी में आता है, तो हम लोग यहाँ पे आते हैं कार लोन वाले सेक्शन पे, ठीक है। तो इसकी साइट की भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कहीं इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग यहाँ पे डालते हैं कि 3 लाख का लोन। तो मान लीजिए कि अगर हम 3 लाख का जितने, देखो आपको जितने लाख की ज़रूरत हो उतने लाख का आप लोग लोन ले सकते हैं। हम लोग यहाँ पे एग्जांपल के लिए 3 लाख का लोन ले लेते हैं। अब रही बात रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आप लोग अपना Cibil स्कोर या क्रेडिट स्कोर चेक करके ही आप लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट डाला करिए, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आपका लगता है वो आपके मतलब कि Cibil स्कोर अगर आपका एक्सीलेंट है, गुड की कैटेगरी में आता है, तभी आप लोग यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा सकते हैं। मतलब कि अगर एक्सीलेंट है या गुड की कैटेगरी में तो आपको मिनिमम से मिनिमम, मतलब कि कम से कम ब्याज पे आप लोग को लोन मिल जाता है। अगर Cibil स्कोर आपका बेकार है तो आपको हायर से हायर, जो आपने देखा होगा कभी कभी बैंक आपको 18-18%, 20-20%, 21-21% भी इंटरेस्ट लगाती है। तो यहाँ पे आपका तब लगाया जाता है जब आपका Cibil स्कोर बेकार होता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग को हमेशा मेंटेन करके रखना चाहिए और Cibil स्कोर चेक करके ही आप लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट डालिएगा। हम लोग यहाँ पे एक मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब मान लेते हैं कि हम लोग 11.25% हम लोग ले लेते हैं। आप लोग जो डालिएगा वो रेट ऑफ इंटरेस्ट चेक करके डालिएगा। अब यहाँ पे बात करी जाए कि लोन टेन्योर, तो लोन टेन्योर आपको 5 साल के लिए मैक्सिमम, अभी हम लोग ने बात करी कि लोन टेन्योर हम लोग को ये कितने सालों के लिए बैंक देती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 4 सालों के लिए, ठीक है। लोन टेन्योर ये लोग 4 सालों के लिए देती है। तो हम लोग 3 लाख का लोन ले रहे हैं तो यार हम लोग पहले मान लेते हैं कि 4 सालों के लिए लेना चाहते हैं। तो सारी चीज़ हम लोग इन डेप्थ में बताएंगे। तो देखो 3 लाख का लोन अगर आप 11.25% के रेट ऑफ इंटरेस्ट से 4 सालों के लिए लेते हैं तो आपकी मंथली किस्त कितनी बनी जा करके 7,790 रुपये। अब ये टोटल ब्याज आपको कितना देना पड़ेगा, 3 लाख के अमाउंट पर 4 सालों के लिए 73,926 रुपये देना पड़ेगा। अब जो टोटल पेमेंट आपको करनी पड़ेगी प्रिंसिपल अमाउंट, मतलब प्रिंसिपल अमाउंट आपका ये अमाउंट हो जाता है जो आपने बैंक से लिया, कि 3 लाख का अमाउंट आपने बैंक से लिया, ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट हो गया। अब कितने सालों, अब उसमें ब्याज कितना लगा वो आपका टोटल ब्याज आप लोग का इंटरेस्ट हो गया। तो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट रेट मिला करके आपकी टोटल पेमेंट बनती है, वो बनती है जाकर 3,73,926 रुपये, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो टोटल पेमेंट जाएगी वो 3,73,926 रुपये जाएगी। लेकिन एक दिमाग लगाइए कि अगर आपके पास देखो आपकी इनकम अच्छी है, अगर आपने लोन लिया 3 लाख का लोन आपको तभी मिलेगा जब आपकी थोड़ी अच्छी इनकम होगी और आप एक अच्छी बाइक लेने जा रहे होंगे। तो आप लोग सोच सकते हैं कि जब आप लोन राशि का जो समय है वो कम कर देंगे तो जिससे आपका ब्याज कम होगा, जब ब्याज कम होगा तो बेनिफिट आपका होगा, ठीक है। बैंक का फायदा फिर नहीं होता, बैंक का फायदा बहुत कम हो रहा है। देखो जैसे हमने एक साल कम किया, कितना हम लोग को जो ब्याज में कितना हम लोग को डिफरेंस देखने को मिला, 73 से 54 में पहुंच गए थे। देखना 3 साल में जैसे आज 54 में आ गए, अब 3 साल में आ रहा हम लोग और कम कर सकते हैं। बस ईएमआई तो बढ़ रही है लेकिन हम लोग को ब्याज कितना कम लग रहा है, जो ब्याज में हम लोग को पैसा बच रहा है उसको हम लोग कहीं और री इन्वेस्ट कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट में लगा सकते हैं, कहीं पे भी लगा सकते हैं, जिससे हम लोग को और भी ज़्यादा फंड देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप 3 लाख का लोन 2 सालों में, 1.5 सालों में चुकाने की कोशिश करें, वो ज़्यादा आपके लिए बेटर है। तो इन्हीं जैसी की कैलकुलेशन के लिए हम इन ईएमआई कैलकुलेटर का यूज करते हैं। तो ये चीज़ आपको पता चली होगी कि अगर कोई भी आप बैंक से bike loan लेने जा रहे हैं, कोई भी बैंक से आप लोग कुछ भी लोन लेने जा रहे हैं, तो आप लोग पहले अपनी ईएमआई कैलकुलेशन करना जरूर कर करिए।
जिससे आपको ये क्लियर होता है कि हम लोग को अगले मंथ में और नेक्स्ट मंथ में, जैसे इसमें एक और भी खासियत है इस EMI calculator में, जैसे हम एक लॉन्ग पीरियड लेके चलते हैं, जैसे आप कोई भी 4 साल के लिए आपने bike loan लिया तो हम लॉन्ग पीरियड लेके चलते हैं, तो देख सकते हैं नीचे आते हैं तो 2023 वाला ऑप्शन जैसे क्लिक करेंगे तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, हर एक का डेटा आपको पता चल जाएगा, कितना आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, कितना आपका इंटरेस्ट रेट है, कितना टोटल पेमेंट गई, कितनी आपकी बैलेंस बचा हुआ है, और लोन पेड डेट कितना टू डेट, मतलब कि परसेंटेज वाइज भी आपको क्लियर किया जाता है। तो काफ़ी यार इनडेप्थ में ये मतलब कि EMI calculator आपको क्लियर करता है सारी चीज़ें। तो आइए आपको अब बात करते हैं कि आपको EMI calculation के बारे में सारी चीज़ें तो पता चली गई होंगी, और इसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिससे आप लोग अपने बाइक की EMI जरूर से ज़रूर कैलकुलेट करिए। अब हम लोग एलिजिबिलिटी के ऊपर थोड़ी बात कर लेते हैं। तो हम लोग यहाँ पे आए, अब हम लोग ने डिटेल्स के ऊपर तो बात कर ली, अब हम लोग बात करते हैं कि चार्जेस कौन कौन से लगते हैं। अगर आप देखो कोई भी बैंक में लोन लेते हैं तो आपको इंटरेस्ट रेट, उसके बाद चार्जेस, उसके बाद क्या क्या क्राइटेरिया होता है बैंक में लोन अप्लाई करने से, तो उसके लिए एलिजिबिलिटी, तो यही 3 फैक्टर होते हैं जिससे आप लोग बैंक में आसानी से लोन अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं इनका जो ब्याज है वो देखो 6% से 13% तक है, ऊपर उन्होंने कुछ और बताया है और यहाँ पे आपको 6% से 13%, मतलब कि देखो मिनिमम कितना भी, अभी हमने बोला Cibil स्कोर आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट करता है, तो Cibil स्कोर अगर आपका अच्छा होगा क्या, और देखो मैक्सिमम इन्होंने 13% इन्होंने बता दिया। Cibil स्कोर अगर आपका बहुत अच्छा है तो आपको यार कम से कम ब्याज भी देना पड़ सकता है, 6% में भी मिल सकता है। तो Cibil स्कोर का यार मेजर फैक्टर आता है। अब टेन्योर यहाँ पे बात कर ली, प्रोसेसिंग फीस हम लोग को 1 से 3% लग रही होती है, और फॉरक्लोजर चार्जेस मतलब कि फौजदारी शुल्क जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं, वो आपका आप 3% लगेगा आपका, मतलब कि मूल राशि, मतलब जितना आप भी प्रिंसिपल अमाउंट से मूल ऋण आपका हो जाता है प्रिंसिपल अमाउंट। प्रिंसिपल अमाउंट अभी हमने बात करी हुई है, जितना आप लोग बैंक से लेते हैं, जैसे 3 लाख का लोन ले रहे हैं उससे आपके 3% की काट ली जाती है। अब लेट पेमेंट चार्जेस आपको कितने लग रहे होते हैं, वो 3% प्लस GST आपको देनी पड़ती है। अब इंस्टॉलमेंट बोनस चार्जेस आपको कितने लगते हैं, 531 रुपये लगते हैं। ये कभी भी चेंज हो सकते हैं, ये कोई फिक्स नहीं है, ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। कभी आप जैसे बैंक में जाएंगे तो आपको कहेंगे कि कभी कम भी लग सकते हैं, कभी ज़्यादा भी लग सकते हैं। तो ये एक यार आपको अनुमान बताया जा रहा है कि ये चार्जेस होते हैं। अब चेंज EMI date, अगर आप अपनी EMI की डेट आप मान लीजिए कि 1 तारीख से आपकी हर महीने ये 1 तारीख को जाती है, अब आप सोच रहे हैं कि मेरी 10 तारीख को मेरी पेमेंट आती है तो मेरी EMI 12 तारीख से जाए, तो आप डेट चेंज करवाएंगे तो उसमें भी आपको कोई चार्जेस देने पड़ते हैं, तो वो 590 रुपये हैं। तो ये चार्जेस जो हैं ये फिक्स नहीं होते हैं, मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये चेंज हो सकते हैं टाइम टू टाइम। मतलब कि अगर देखो मार्केट के ऊपर होता है, बैंक की प्राइवेसी पॉलिसी, अब देखो अपडेट आते रहते हैं, ठीक है। तो अब बात करी जाए कि एलिजिबिलिटी के ऊपर, तो एलिजिबिलिटी एज लिमिट के ऊपर बात करें तो एज लिमिट आपकी होनी चाहिए 18 से 65 साल आपकी आयु होनी चाहिए, ठीक है। अब रेसिडेंशियल स्टेट मतलब कि आवासीय स्थिति, अगर आप देखो, आवेदक को उस शहर का निवासी होना चाहिए जिसमें वह कम से कम पिछले एक वर्ष से ऋण के लिए आवेदन कर रहा हो। इसके लिए संबंधित साक्ष्य प्रस्तुत करेंगे। मतलब कि आप जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे आपका मतलब कि एक साल से कंटिन्यू पैसा आ रहा हो, जिस रेजिडेंटल मतलब कि जिस भी घर पे रहते हो उस घर पे, मतलब कि आपका खुद का घर हो ना हो, लेकिन उस जगह पे आप लोग कम से कम एक साल से कंटिन्यू रह रहे हो, ठीक है। अब एम्प्लॉयमेंट स्टेटस में आपकी बात आ जाती है कि आप जहाँ पे भी काम कर रहे हो तो पिछले 2 वर्षों से सफल उस जगह काम करना होना चाहिए। अगर आप बात करी जाए जो सैलराइड बंदे होते हैं वो एक साल के लिए, मतलब कि जिस कंपनी में काम कर रहे हैं तो एक साल कंटिन्यू काम कर रहा हूँ, और जो सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब जो बिजनेस पर्पज से आते हैं वो कंटिन्यू मतलब कि जो भी बिजनेस कर रहे हैं उसमें उनका एक फ़ायदा होना चाहिए 2 साल की वो ITR अपनी फिक्स करके दे दें। अब Cibil स्कोर की बात आती है तो 750 से आपका Cibil स्कोर ऊपर होना चाहिए। अभी हम लोगों ने Cibil स्कोर के ऊपर बात करी हुई है, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट्स एंड कंटेंट इंफॉर्मेशन, तो आपको ये देना होता है कि आवेदन के पास मानक कोई KYC या संबंधित दस्तावेज दे सकता है, आय प्रमाण या एक मोबाइल नंबर, ठीक है। आय प्रमाण दे सकते हो या एक मोबाइल नंबर दे सकते हो, तो ये आपको डॉक्यूमेंट्स और कंटेंट के लिए हो जाता है। अब डॉक्यूमेंट्स की बात करी जाए कि आपको क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं कि एक bike loan को लोन अप्लाई करने के लिए, तो प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के लिए आप लोग पासपोर्ट लगा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लगा सकते हैं, आधार कार्ड लगा सकते हैं, वोटर ID card लगा सकते हैं। इनमें इन चारों में से कोई एक चीज़ आप लोग लगा सकते हैं आसानी से। और प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए आप लोग क्या लगा सकते हैं, रेंट एग्रीमेंट लगा सकते हैं, न्यूनतम एक साल का यूटिलिटी बिल लगा सकते हैं, पासपोर्ट लगा सकते हैं। तो ये आप प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए लगा सकते हैं। देखो पासपोर्ट, देखो आधार कार्ड और पैन कार्ड सबके पास बेसिकली होता है, तो डॉक्यूमेंट्स आजकल के समय में बहुत कम लगने लगे हैं। बाई चांस पहले की बात करी जाए तो काफ़ी ज़्यादा हैवी डॉक्यूमेंट्स देना पड़ता कहता है कोई भी लोन अप्लाई करने के लिए, ठीक है। अब प्रूफ ऑफ इनकम की बात करी जाए, इनकम एंड बिजनेस में आप हैं तो आपको इनकम के लिए क्या देना पड़ेगा, ITR दे सकते हैं पिछले दो साल का, और वेतन पर्ची दे सकते हैं पिछले 6 महीने की, बैंक स्टेटमेंट दे सकते हैं पिछले 3 महीने की। तो ये सारी चीज़ें आप लोग डॉक्यूमेंट्स में लगा सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट्स काफ़ी सिंपल है। अदरवाइज अगर आप bajaj auto finance से लोन अप्लाई करते हैं, ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, देख सकते हैं जैसे नीचे आते हैं तो how to apply के बाद two wheeler loan online, तो इसमें देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन पत्र होता है, तो इस पर आपको क्लिक करके आप सीधे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाएंगे, जहाँ से आप लोग को इनका पत्र भरना होता है। अब आप देख लो किस तरीके से अप्लाई करना, ये सारी चीज़ें आप लोग इस वेबसाइट पे आकर के पढ़ लीजिएगा। अदरवाइज जो मैंने EMI calculate करना बताना था तो EMI calculator की भी मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। अदरवाइज इस वेबसाइट पर ही आपको EMI calculator की लिंक देखने को मिल जाएगी, bike loan EMI calculator, और इस बटन पर क्लिक करके सीधे आप लोग अपनी वही वेबसाइट पर, इस वेबसाइट पर आप पहुंच जाएंगे आसानी से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना। अगर कोई भी प्रॉब्लम हुई हो तो आप लोग कमेंट करिएगा, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उस सारे क्वेश्चंस के बारे में डिटेल से बात कर लेंगे। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और इस EMI calculator और इस वेबसाइट की लिंक आपको सिंपल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं और किसी और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।